Hello dear students, welcome to Nidhi Science Academy. आज हम पढ़ रहे हैं physiological effects of plant growth regulators. तो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स जो होते हैं उनके क्या फिजियोलॉजिकल इफ़ेक्ट रहते हैं। ओके, जैसे कल हमने पढ़ा था, ये जो हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं Plant Growth And Development, उसमें हमने पढ़ा था प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स। अब उनके फिजियोलॉजिकल इफ़ेक्ट पढ़ेंगे तो उसमें सबसे पहला प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है ऑक्सिन्स। ऑक्सिन्स जो हैं वो फर्स्ट आइसोलेट हुए थे ह्यूमन यूरिन से। इंडोल थ्री एसिटिक एसिड को अप्लाई किया जाता है और नेचुरल और सिंथेटिक कंपाउंड है जिसके कुछ ग्रोथ रेगुलेटिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये प्रोड्यूस कैसे किया जाता है? Growing apices of the stems and roots. ठीक है, स्टेम्स और रूट्स के एपेक्स से लिया जाता है और वहाँ से वो जहाँ री-, जिस रीजन में माइग्रेट करना होता है वहाँ माइग्रेट करते हैं। जैसे इंडोल है, इंडोल थ्री एसिटिक एसिड है और इंडोल ब्यूटारिक एसिड है। आई ए ए और आई बी ए ये कहाँ से, अ, आइसोलेट किए गए हैं? ये आइसोलेट किए गए हैं आई ए ए और आई बी ए, ये कहाँ से आइसोलेट किए गए हैं? ये प्लांट से आइसोलेट किए गए हैं। तो एन ए है नेप्थलिन एसिटिक एसिड और दूसरा है two four dichlorophenoxy acetic. ये सब सिंथेटिक ऑक्सीजन्स हैं। सिंथेटिक ऑक्सीजन, ये जो ऑक्सीजन्स हैं ये एक्सटेंसिवली यूज़ किए जाते हैं एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर प्रैक्टिसेस में, ठीक है, प्लांट की ग्रोथ के रेगुलेट करने के लिए। तो इस किस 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 में हेल्प करते हैं? ये हेल्प करते हैं इनिशिएट करने में, स्टेम के रूटिंग में, रूट्स अच्छे से हो गए हैं, स्टेम कटिंग्स में, प्लांट और प्रोपोगेट हो सके, अच्छी ग्रोथ हो सके, फ्लावरिंग अच्छी हो सके, जैसे पाइनएप्पल्स में ये हेल्प करते हैं कि जल्दी से फ्रूट और जो लीफ है वो जल्दी ना गिर जाए बिना मैच्योर हुए। तो ये प्रमोट करता है abscission of older mature leaves और फ्रूट्स के एब्सिशंस को। तो इस तरह से ये जो ग्रोथ रेगुलेटर्स होते हैं डिफरेंट फॉर्म में हेल्प करते हैं, डिफरेंट फॉर्म में हेल्प करते हैं। जैसे एब्सेशन मतलब होता है जैसे स्वेलिंग हो गई, एब्सिशन करता है। तो या मैच्योर है, राइप नहीं है, उनको राइप करना है। कोई भी पौधा है जो राइप नहीं है उसको राइप करने के लिए भी ये काम आते हैं। जल्दी राइप नहीं हो इसके लिए भी, और कई बारी जल्दी राइप करने के लिए, जैसे पाइनएप्पल में जल्दी फल और लीफ नीचे ना गिर जाए, बिना मैच्योर हुए, बिना पके गिर जाएँगे तो वो यूजलेस रहेंगे, किसी काम नहीं आएँगे, है ना। तो एब्सिशन क्या होता है? एब्सिशन होता है natural detachment of parts of plant, है ना। एब्सिशन मीन्स क्या है? नेचुरली अपने आप पत्ते गिर जाएँ, नेचुरल प्रमोट करता है उस चीज़ को, नेचुरली, नेचुरल डिटैचमेंट ऑफ, जैसे जो प-, पत्ते, अ, मुरझा गए हैं, डेड लीव्स हैं, ओके, ये पके हुए फल हैं, वो अपने आप गिर सके, उसको प्रमोट करता है। हायर प्लांट्स में क्या होता है, ये हेल्प करता है एपिकल बड को ग्रो करने में और इनहिबिट रोकता है साइड की बड्स को रोकने में, जिसको बोलते हैं एपिकल डोमिनेंस, ठीक है, जिससे कि एपिक का एपेक्स का डेवलपमेंट ज़्यादा हो सके। और रिमूवल ऑफ शूट टिप्स का रिमूव करने से क्या होता है, अगर आप शूट टिप्स करोगे, रिमूव करोगे तो क्या होगा, जो लेटरल ग्रोथ है वो ज़्यादा होगी। अभी हमने इसमें कौन-कौन से पढ़ा है, ऑक्सिन्स कौन-कौन से हैं, indole acetic acid, indole butyric acid and naphthalene acetic acid. Okay, तो जो ऑक्सिन्स जो होते हैं ये प्रोड्यूस करते हैं पेरेंथोकार्पिन टोमेटोज में। तो ये देखो, हमने पहले ये बता देती हूँ एपिकल डोमिनेंस क्या होता है। एपिकल डोमिनेंस में जो एपिकल बड होता है इंटैक्ट रहता है। पहले में क्या दिखाया है, जो एपिकल बड है वो इंटैक्ट रहता है, ठीक है, ये देखो। और दूसरे में क्या दिखाया है, दूसरे में लेटरल ग्रोथ दिखाई गई है। ओके, दूसरे में लेटरल ग्रोथ दिखाई गई है।
ओके, तो इस तरह से इसके हम देखेंगे। ये देखिए, ये रहा plant with apical bud. Apical bud क्या है? इंटैक्ट है। ओके, और ये प्लांट है जिसकी एपिकल बड रिमूव कर दी गई है। इसमें क्या किया है? एपिकल बड जो थी इधर उसको रिमूव कर दिया है, जिसको हम बोलते हैं डी कैपी, डीकैपिटेशन। इसको बोलते हैं डीकैपिटेशन। तो इससे तो ग्रोथ हो जाती है। डीकैपिटेशन में होता है एक तरह से हेड को रिमूव कर देना बॉडी से, है ना। तो हमने क्या किया, एपिकल बड को रिमूव कर दिया। उससे क्या हुआ, ये लेटरल बड्स की ग्रोथ होने लग गई। क्या होने लग गई? जो लेटरल बड्स हैं, लेटरल बड्स हैं जो उनकी ग्रोथ होने लग गई। ओके, तो इस तरह से हमें पता लगेगा कि डीकैपिटेशन मतलब जैसे सिर को उड़ा देने को बोलते हैं। जिस जो साथ की जो कलियाँ होती हैं वो निकल आती हैं। लेटरल बड्स का मतलब है, ये देखो, ये देखो, ये लेटरल बड्स डेवलप होगी। ठीक है, growth of, growth of lateral buds. Okay, तो इस तरह से आपको क्लियर हुआ। तो ऑक्सिन क्या करते हैं और क्या काम है ऑक्सिन्स का, हमने कहीं पढ़े इसके अंदर हर्बिसाइड्स में यूज़ किया जाता है। ओके, हर्बिसाइड्स में two four D widely use to kill dicotyledons. Hmm, parthenocarpy क्या होता है? टमाटोज में ऑक्सिन्स क्या यूज़ किया जाता है? नेचुरल और आर्टिफिशियली इंड्यूस्ड होता है प्रोडक्शन ऑफ फ्रूट। इसको हम बोलेंगे, एक बार आप क्लियर कर लो, नेचुरल और आर्टिफिशियली Induced production of fruit, naturally या आर्टिफिशियली फ्रूट का प्रोडक्शन करना विदाउट फर्टिलाइजेशन ऑफ ओव्यूल्स, बिना फर्टिलाइजेशन के इंड्यूस करना फ्रूट्स उगाना, है ना, इसको बोलते हैं fertilisation of fruit, fertilisation of ovules के बिना फ्रूट्स को उगाना। तो उससे क्या होगा, which makes the fruit seedless. फिर फ्रूट कैसा बनेगा, बिना फर्टिलाइजेशन के फ्रूट बनेगा सीडलेस। ऐसे टमाटो में किया जाता है, तो उसको बोलते हैं पेरेंथोकार्पी। वो भी इंड्यूस करता है कौन, ऑक्सीजन। ये apical dominance in plant. Two four D को वाइडली यूज़ किया जाता है डाइकोटिलेडन वीड्स को मारने के लिए, पर ये अफेक्ट नहीं करेगा जो मैच्योर हो चुके हैं मोनोकोटिलेडन प्लांट्स को अफेक्ट नहीं करेगा, खाली डाइकोटिलेडन वीड्स को जो, अ, unwanted plants are weeds, you know that, उनको मारने के काम आता है और वीड फ्री लॉन बनाने के काम भी आता है। तो ऑक्सीजन और क्या हेल्प करता है, जाइलम डिफ्रेंशिएशन के कंट्रोल करने में काम आता है। तो ये सेल डिवीजन में भी हेल्प करता है, सेल डिवीजन में भी हेल्प करता है। तो ऑक्सीजन्स के हमने कितने सारे फ़ायदे पढ़ लिए है ना, I A, I B A, I N A, leaf drop करने में, ऑक्सीजन्स में, रूट, रूटिंग में, कटिंग में, ओके, डीकैपिटेशन में, ओके, और फिर ये आता है जाइलम डिफ्रेंशिएशन में, सेल डिवीजन में, पेरेंथोकार्पी। ये आपके इम्पोर्टेंट हो गए, इसमें कुछ कुछ याद रखो कि कंट्रोल करता है xylem differentiation, differentiation, cell division और ये पेरेंथोकार्पी में। अब नेक्स्ट बताया है गिबरलिन, ये भी, ये भी क्या है, ग्रोथ रेगुलेटर है, प्रोमोटरी ग्रोथ रेगुलेटर। फंगाई और हायर प्लांट से हमने ये जो ग्रोथ रेगुलेटर लिए हैं, G A one, G A two, G A three, पर सबसे पहले जी ए थ्री लिया था, सबसे ज़्यादा इसी को स्टडी किया है। तीनों एसिडिक हैं ये, और ये बहुत सारे फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज जो होते हैं प्लांट में, फिजिकली जो चेंजेस आते हैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। इनका काम क्या है, ये इंक्रीज़ करते हैं लेंथ की एक्सेस को, जैसे इन लेंथ ऑफ ग्रेप स्टॉक्स इसको इंक्रीज़ कर लिया, एप्पल को लंबा करने में, उसकी शेप ठीक करने में, सेंसेस को डिले करने में, फ्रूट्स जो है ज़्यादा देर तक ट्री पर आप रख सकते हो। अगर मार टू एक्सटेंड मार्केट में आपको अभी नहीं देना है तो आप चाहते हो, या अभी आप नहीं तोड़ना चाहते हो उनको, अभी आपको बेचने का टाइम नहीं हुआ है, तो वो भी एक्सटेंड कर सकते हो। Can be left on tree for longer. तो जी ए थ्री क्या, क्या करता है, स्पीड अप कर देता है माल्टिंग प्रोसेस को। ब्रूइंग करते हैं जब, तो माल्टिंग प्रोसेस को क्या करता है, इंक्रीज कर देता है। माल्टिंग क्या होता है, ये इसमें क्या होता है कि बार्ले को सोक किया जाता है, है ना, फिर जर्मिनेट किया जाता है, स्प्राउट किया जाता है, फिर हीट किया जाता है, ठीक है, फिर उसके बाद उसको गर्म करके पीसा जाता है। तो ये उस प्रोसेस को <clears throat> स्पीड अप कर देता है। ओके, और मैच्योरिटी जल्दी से, सेंसेंस क्या होता है, फाइनल स्टेज होता है प्लांट डेवलपमेंट का। Excuse me. This is the final stage of plant development. तो जो फाइनल स्टेज है उसको वो ड्यूरेशन को बढ़ा देता है। ओके, ऐसे ही शुगर केन जो है क्या स्टोर करके करता है, कार्बोहाइड्रेट स्टेम्स में रखता है। तो जैसे हम स्प्रे करते हैं शुगर केन क्रॉप पे गिब्बरलिन से, तो लेंथ जो होती है स्टेम की तुरंत इंक्रीज हो जाती है, लंबाई जो होती है तने की वो बढ़ जाती है। तो इस कारण क्या होता है, ट्वेंटी टन्स पर एकड़ प्रोडक्शन बढ़ जाता है। ओके, तो जो भी जीएस हैं वो एसिडिक है, हमने पहले पढ़ा, मैं एक बार रिवाइज करा देती हूँ, बीच में थोड़ा डिस्टर्बेंस हुआ मैं खांसी से। Wide range of physiological responses होते हैं प्लांट्स के, लेंथ ऑफ एक्सेस बढ़ती है, लेंथ ऑफ ग्रेप्स बढ़ता है, ठीक है, एप्पल इलोंगेट हो सकते हैं, है ना। फाइनल स्टेज ऑफ प्लांट जो है डेवलपमेंट, वो आप इन उसको डिले कर सकते हो, स्पीड अप कर सकते हो माल्टिंग प्रोसेस को, क्या क्या कर सकते हो। ओके, स्पीड अप कर सकते हो माल्टिंग प्रोसेस को। बाकी तो हमने इसमें एग्जांपल तो आप एप्पल का और ग्रेप्स का दे सकते हो इसमें। और क्या करता है, length of stage, length of stem को बढ़ा देता है, है ना। यील्ड ट्वेंटी टन्स पर एकड़ इतनी यील्ड निकल जाती है। स्प्रेइंग करने से क्या होता है, ये मैच्योरिटी पीरियड को डिले कर देता है और कई बारी मैच्योरिटी पर जब जुवेनाइल कॉनिफर्स डालते हैं तो क्या करता है, ये मैच्योरिटी पीरियड को फास्ट कर देता है। तो अर्ली सीड प्रोडक्शन में भी हेल्प करता है। इंटरनोड की इलोंगेशन करने में, फ्लाव-, फ्लावरिंग से पहले, बीट्स, कैबेज में, इन सब में भी इसका रोल है। ओके, तो ये अर्ली सीड प्रोडक्शन में इंटरनोड इलोंगेशन मीन्स बोल्टिंग जल्दी हो जाती है प्रायर टू फ्लाइंग, तो इस सब में ये हेल्प करता है। ओके, ये किसका काम है, गिबरलिन्स।
अब है साइटोकिनिन्स। साइटोकिनिन्स क्या होती हैं? साइटोकिनिन है स्पेसिफिक इफेक्ट ऑन साइटोकाइनेसिस, इसलिए साइटोकिनिन नाम है कि because they have special effect on cytokinesis. They were discovered as kinetin, modified form of adenine and purine. Adenine और प्यूरिन का मॉडिफाई में kinetin. Sperm DNA from autoclaved herring sperm DNA से फॉर्म हुआ है। कैनेटिन ये नेचुरली प्लांट्स में नहीं मिलता है। Natural substance with cytokinin like activity led to isolation of zeatin from corn kernels and coconut milk. है ना, ये हमने कॉर्न के जो कर्नल्स हैं उनमें से क्या निकाला, जिएटिन, कॉर्न के बीजों में, और किससे, कोकोनट मिल्क से। कुछ कुछ चीज़ें साइड में लिखते जो कॉपी में लिखते जो इससे याद हो जाता है। तो जिएटिन क्या होता है, several natural occurring cytokinins and some synthetic compounds जो होते हैं जिसमें सेल डिवीजन को प्रमोट किया जाता है, शायद में साइटोकिनिन्स, ठीक है। तब हमें जिएटिन डिस्कवर हुआ। तो natural cytokinin synthesize in region where rapid cell division, जहाँ पे रैपिड सेल डिवीजन होता है वहाँ से इसको सिंथेसाइज किया जाता है। जैसा कि हमने पढ़ा है ना साइटोकाइनेसिस सेल डिवीजन में, वहीं से के डीएनए से, स्पर्म डीएनए से लिया जाता है। For example root apices, developing shoot buds हैं, यंग फ्रूट्स हैं, वहाँ से जहाँ पे रैपिड सेल डिवीजन है वहाँ से इसकी सिंथेसिस की जाती है। और ये किस किसमें हेल्प करता है, it helps to produce, it helps to produce leaves. ये लीव्स को प्रोड्यूस करने के काम आता है। नंबर ऑफ इवेंट्स हैं लाइफ में where more than one PGR interact to effect that event. तो ये root spices, developing shoot buds, young fruit, ये क्या करते हैं, नए लीव्स को, क्लोरोप्लास्ट जो है, क्लोरोप्लास्ट है जो लीव्स में, लेटरल शूट ग्रोथ है, एडवेंटिशियस शूट फॉर्मेशन है, तो साइटोकिनिन हेल्प करता है ओवरकम करने की इनकी डोमिनेंस में। और ये प्रोमेंट क्या प्रमोट करता है, न्यूट्रिएंट मोबिलाइजेशन। न्यूट्रिएंट को कितना मोबिलाइज करना है और लीफ की सेंसेस को ये डिले करता है, ठीक है। तो इस तरह से जो हार्मोन्स हैं वो अलग-अलग हार्मोन का अलग-अलग इफ़ेक्ट है। एक तो हमने अभी ऑक्सिन्स पढ़ा, उसके बाद हम पढ़ रहे हैं गिबरलिन पढ़ा, फिर साइटोकिनिन पढ़ा, अब है इथाइलिन। तो इथाइलिन में क्या होता है, सिंपल गैसियस पीजीआर है वो, है ना, प्रमोट ग्रोथ रेगुलेटेड। ये लार्ज अमाउंट ऑफ टिश्यूज़ में जो है सिंथेसाइज किया जाता है, जो कि सेंसेस में जा रहे हैं, और फ्रूट को राइप करने का काम करते हैं। तो इन्फ्लुएंस क्या करता है इथाइलिन का प्लांट पे, इसमें हॉरिजेंटल ग्रोथ होती है सीडलिंग की, ठीक, और स्वेलिंग होती है एक्सेस की, और एपिकल हुक फॉर्मेशन होता है डाइकॉट सीड में। ये जो चीज़ें हैं कि इथाइलिन का क्या-क्या काम है, ये आपको लर्न करना पड़ेगा। ओके, कि हॉरिजेंटल ग्रोथ होएगी सीडलिंग की, स्वेलिंग होगी एक्सेस की, एपिकल हुक फॉर्मेशन होगा, और इथाइलिन प्रमोट करता है सेंसेस को, एब्सिशन ऑफ प्लांट ऑर्गन्स को। इथाइलिन हाईली इफेक्टिव है किसमें, फ्रूट को राइप करने में, रेस्पिरेशन रेट को इन्हांस करता है। तो इस कारण दिस रेस्पिरेशन को रेस्पिरेटरी क्लाइमेटिक भी कहते हैं। ये रेस्पिरेशन को प्रमोट करता है, इस तरह को रेस्पिरेटरी क्लाइमेक्टिक भी कहते हैं। तो इथाइलिन ब्रेक करता है सीड को और बड डोरमेंसी को, ठीक है। जो डोरमेंट हुए हैं बड, मतलब एक, एक स्थिति में पड़े रहते हैं जो बीज होते हैं, ये जब तक कि फेवरेबल कंडीशन नहीं होती तब तक वो इनिशिएट नहीं होता जर्मिनेशन, तो उसको इथाइलिन ब्रेक करता है, जर्मिनेट करता है पीनट सीड को और स्प्राउटिंग लाता है पोटैटो ट्यूबर में। Rapid internode, petiole elongation, deep water rice plant में upper part of shoot leaves और upper part of the shoot को पानी के ऊपर रखता है। इथाइलिन प्रमोट करता है रूट ग्रोथ को, रूट हेयर फॉर्मेशन। इसके इतने सारे रोल हैं रूट हेयर फॉर्मेशन को। ये हेल्प करता है प्लांट को एब्जॉर्प्शन सरफेस इंक्रीज करने के। तो इथाइलिन जो है इनिशिएट किसको करता है, फ्लावरिंग को भी करता है और सिंक्रोनाइज करता है फ्रूट सेट को पाइनएप्पल में। ये फ्लावरिंग बढ़ाता है मैंगो में। इथाइलिन रेगुलेट करता है कई फिजियोलॉजिकल प्रोसेस। सबसे वाइडली यूज़ होता है पीजीआर इन एग्रीकल्चर में, सबसे वाइडली क्या यूज़ होता है, ethylene. Ethylene is widely used.
Ethephon is in an aqueous solution readily absorb हो जाता है और ट्रांसपोर्ट होता है प्लांट में और रिलीज करता है इथाइलिन को बहुत स्लोली। इथेपॉन जो है ये भी फ्रूट राइपन को बढ़ाता है टोमेटो और एप्पल में और एक्सेलेरेट करता है एब्सेशन और फ्लावर को। Thinning of cotton, cherry, walnut promote करना है फीमेल फ्लावर्स इन क्यूकम्बर और यील्ड को इंक्रीज करना। ये इसके बहुत सारे इंपॉर्टेंट रोल्स हैं किसके, इथाइलिन के, इसीलिए इसको वाइडली यूज़ किया जाता है। फिर है एब्सिसिक एसिड। एब्सिसिक एसिड होता है ये रेगुलेट करता है एब्सेशन एंड डोरमेंसी, पर ये वाइडली इफेक्ट करता है प्लांट ग्रोथ और डेवलपमेंट को, क्योंकि ये जनरल प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर है और इनहिबिटर है प्लांट मेटाबॉलिज्म का। ये सीड जो है इनहिबिट करता है सीड जर्मिनेशन को, रोकता है, सीड को जर्मिनेट नहीं करता, और ये क्लोज कर देता है स्टोमेटा को, और इसका स्ट्रेस बढ़ा देता है प्लांट के अंदर सब चीज़ के इनहिबिशन से सबको रोकने में। तो इसको स्ट्रेस हार्मोन भी कहते हैं। किसको? एब्सिसिक एसिड, ए बी ए, इसको स्ट्रेस हार्मोन भी बोलते हैं। ओके, ये सीड डेवलपमेंट में, मैच्योरेशन में और डोरमेंसी में इसका इम्पोर्टेंट रोल है। तो कहीं किसी चीज़ में फ़ायदा ये है कि डोरमेंस, डोरमेंट बनाया जाता है सीड को, मतलब जिससे कि वो सीड जो है कि-, कितनी भी एडवर्स एनवायरनमेंट कंडीशन है वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकता है due to abscisic acid. Desiccation है, अदर अनफेवरेबल ग्रोथ में वो स्टैंड कर सकता है फोन। ज़्यादातर सिचुएशन में A B A act as antagonist to G A, G A के एंटागोनिस्ट रहता है, उसके जस्ट अपोजिट रहता है। तो हम इस तरह से समराइज कर सकते हैं कि एवरी फेज ऑफ ग्रोथ में डिफरेंशिएशन एंड डेवलपमेंट प्लांट में एक और अदर पीजीआर के कोई रोल प्ले करते हैं, और ये रोल जो हैं कॉम्प्लीमेंट्री भी हैं और एंटागोनिस्ट, साथ मिलके भी काम करते हैं और एक दूसरे के अपोजिट भी करते हैं। इंडिविजुअलिस्टिक भी हो सकता है और साइनर्जिस्टिक भी हो सकता है।
ओके, तो ये हो गया एब्सिसिक एसिड का। तो similarly there are number of events in life of plants. जैसे कई प्लांट्स में कई ऐसे हैं इवेंट्स हैं जहाँ पे पीजीआर इंटरेक्ट करता है और कई इवेंट पे असर डालता है, जैसे डोरमेंसी, सीड के डोरमेंट में, बर्ड्स में, एब्सेशन में कि, अ, जल्दी राइप होना चाहिए, धीरे राइप होना चाहिए, ओके, या उसको डोरमेंट स्टेज में रहना है या आप जर्मिनेट करना है, तो इस सब में जो है ग्रोथ रेगुलेटिंग हार्मोन अपना रोल अदा करते हैं। जो ग्रोथ रेगुलेटिंग है one kind of intrinsic control करते हैं, अंदर ही अंदर पूरा प्लांट को कंट्रोल करते हैं, जीनोमिक कंट्रोल भी करते हैं और एक्सट्रिंसिक फैक्टर से भी उनको बचा के एक्सट्रिंसिक फैक्टर में, में भी रिस्पॉन्सिबल है। तो एक तरह से इनका प्लांट और ग्रोथ डेवलपमेंट में, प्लांट की ग्रोथ और डेवलपमेंट में बहुत बड़ा रोल है। कई एक्सट्रिंसिक फैक्टर हैं जैसे टेम्परेचर, लाइट जो है वो प्लांट के ग्रोथ और डेवलपमेंट को अफेक्ट करती है वाया पीजीआर। कुछ इवेंट्स हैं जैसे vernalisation, flowering, dormancy, seed germination, plant movement, इस सब में ये हेल्प करता है। ओके, तो इस तरह से ये हमारे जो हार्मोन्स हैं, ग्रोथ रेगुलेटिंग हार्मोन्स हैं, ये काम आते हैं। तो एक एक जो है फैक्टर्स जो है वो काम आता है। वर्नलाइजेशन क्या है? Induction of flowering process in plant. It is the induction of flowering process of the plant by exposure to the long period of cold winter और सच कंडीशन। तो इसमें इंडक्शन किसका होता है? फ्लावरिंग प्रोसेस का, इंडक्शन ऑफ फ्लावरिंग प्रोसेस। मैं साथ में इसे लिख रही हूँ कि जिससे आप लोगों को याद रहे। Induction of flowering process, vernalisation. Okay, तो इस तरह से अलग-अलग प्लांट्स का अलग-अलग रोल है। ओके, अब जैसे हम देखते हैं, इसके बाद हम क्या डिस्कस करेंगे, रोल क्या है लाइट का, टेम्परेचर का, और दोनों का फ्लावरिंग के इनिशिएशन में, तो उसको बोलते हैं हम फोटो, फोटोपीरियडिज्म। ठीक है, कोई कुछ प्लांट है जिनको पीरियडिक एक्सपोजर चाहिए लाइट का फ्लावरिंग इंड्यूस करने के लिए। तो इसके अंदर डायग्राम है। अभी आपने जितना पढ़ा है, क्योंकि समझ, आई होप आपको समझ तो बहुत अच्छे से आ गया होगा जो भी मैंने पढ़ाया है हार्मोन से रिलेटेड, पर इसको साथ के साथ पढ़ के लर्न भी करना है, इसीलिए इसको अभी आज आप ये रिवाइज़ करो ऑक्सिन्स और उनको लर्न करो, गिबरलिन्स, साइटोकाइनिन्स, इथाइलिन, एब्सिसिक एसिड, ये हार्मोन्स के बारे में अच्छे से पढ़िए, उसको लर्न कीजिए। NCERT को Line To Line लिख के याद कीजिए। कल मैं पढ़ाऊँगी फोटोपीरियडिज्म। आई होप आपको जो मैं पढ़ा रही हूँ पसंद आ रहा होगा। चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.